नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, पटना में विपक्षी दलों की बड़ी बैठक चल रही है, पर बैठक के अंदर जमकर बवाल की खबर सामने आ रही है। अलग-अलग नेता आपस में भिड़ते हुए नजर आ रहे हैं। बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि mamata banerjee काफी ज्यादा नाराज हो गई है। पश्चिम बंगाल में जिस तरह से TMC के खिलाफ कांग्रेस सरकार हमला करती है, विरोध प्रदर्शन करती है, आंदोलन करती है, उसको लेकर mamata banerjee ने rahul Gandhi पर हमला बोला है। तो वहीं ArvindKejriwal ने अध्यादेश को लेकर एक बड़ा मुद्दा बना दिया। तो मीटिंग के अंदर जमकर बवाल हो रहा है, क्या कुछ चल रहा है अंदर, उससे जुड़ी तमाम बड़ी अपडेट आपको बताएंगे। चर्चा के लिए मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. अंदर मीटिंग में क्या कुछ चल रहा है?
देखिए, अंदर मीटिंग में वही चल रहा है जो बाहर चल रहा था। ArvindKejriwal मीटिंग के अंदर गए, बाहर अपने प्रवक्ता को कह दिया कि कांग्रेस के ऊपर हमला कर देना। वहां मीटिंग के अंदर केजरीवाल ने बवाल किया, उमर अब्दुल्ला ने बवाल किया, mamata banerjee ने बवाल किया और laluyadav ने बहुत बड़ा खेल कर दिया। nitish kumar ने अपनी राजनीति को चमकाने के लिए विपक्षियों को इकट्ठा किया और मीटिंग में nitish kumar का ही पत्ता साफ हो गया। बहुत सारी इंटरेस्टिंग खबर आई है, लेकिन शुरुआत बवाल नंबर एक, mamata banerjee। mamata banerjee ने कहा कि भाई देखिए, सब लोगों को अपना दिल बड़ा करना होगा। सब लोगों का मतलब कांग्रेस को अपना दिल बड़ा करना होगा। आप बंगाल में मत बवाल कीजिए। और उन्होंने कहा कि जो आपके जो अध्यक्ष हैं वहां और जो कांग्रेस पार्टी हमारे खिलाफ धरना प्रदर्शन करती है, आप वहां कलकत्ता के अंदर धरना प्रदर्शन करो, मेरे खिलाफ वहां बवाल करो और आप ये चाहोगे कि भाई हम आपके साथ खड़े हो जाएं, ये पॉसिबल नहीं है। मतलब mamata banerjee यही बात जो बाहर बोल रही थी वही चीजें अंदर चल रही है। वहां पर उन्होंने कहा कि भाई ऐसे तो आ, बड़ा सो बड़ा दिल दिखाइए। और दूसरी चीज, वहां एक और सबसे बड़ी बात हुई कि एक नया फॉर्मूला लेकर के आ गए अखिलेश यादव। अखिलेश यादव ने कहा कि देखिए कि हर राज्य में जो पार्टी मजबूत है उसके हाथ में कमांड हो जाना चाहिए। मतलब कोई डिक्टेट किसी को ना करे। कौन सा कोई राज्य है वहां पे कैसे BJP को घेरना है या क्या स्ट्रेटजी बनानी है, तो जो पार्टी उस राज्य में मजबूत है, कि जैसे बिहार में आरजेडी कर ले, बंगाल में mamata banerjee कर ले, झारखंड में झारखंड मुक्ति मोर्चा कर ले, उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव कर ले, पंजाब में आम आदमी पार्टी कर ले, दिल्ली में आम आदमी पार्टी कर ले, महाराष्ट्र में शरद पवार कर लें, मतलब ढाक के तीन पात। और इस पूरे मीटिंग में rahul Gandhi इस तरीके से बैठ करके सबसे सुनते ही रहे।
हर जगह वैसे ही बैठते हैं।
हाँ, वो बैठ करके वो चिंत, वो लग रहा है कि भाई ये विपक्षी एकता हो रहा है या फिर कांग्रेस पार्टी को सब लोग जो है तोड़ने मरोड़ने और उसको खत्म करने की साजिश में जुटे हुए हैं। तो ये जो है, और ये कहा जा रहा है कि दिल बड़ा करो, तो दिल बड़ा किसको करना होगा? कांग्रेस पार्टी को करना होगा, क्योंकि mamata banerjee तो दिल बड़ा करेंगी नहीं, वो बोलेंगी मैं दिल बड़ा कर लूंगी दिल्ली में, मैं दिल बड़ा कर लूंगी महाराष्ट्र में। अरे भाई महाराष्ट्र में तुम्हारा कोई है ही नहीं, अखिलेश यादव का उत्तर प्रदेश के बाहर कुछ है नहीं। तो ये इस तरह की चीजें हुई।
आपने बताया कि लालू प्रसाद यादव ने बड़ा खेल किया, क्या कुछ किया उन्होंने?
उन्होंने जो खेल किया है वो तो nitish kumar के साथ हो गया। मीटिंग अब आखिरी मुकाम पे है। इस वक्त जब हम लोग ये रिकॉर्ड कर रहे हैं, अंदर मालूम चल रहा है कि किस तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाना है और मुस्कुराते हुए कहना कि बहुत अच्छा मीटिंग हुआ है। अंदर बवाल कटा है, ये नहीं छुपाना है। लेकिन जो सबसे बड़ी चीज जो nitish kumar चाह रहे थे इस मीटिंग से निकालना, वो ये कि जो विपक्षी एकता का जो पूरा, अ, ये बन रहा है उसके वो संयोजक बन जाएं, उसके वो कोऑर्डिनेटर बन जाएं। मतलब एक सीढ़ी प्रधानमंत्री चेहरा बनने से पहले। लेकिन लालू यादव और ने इस तरह का खेल घुमाया वहां कि इस मीटिंग में ये तय नहीं हो पाया है कि संयोजक कौन होगा। तो ये एक तो बड़ा माने एक बड़ी बात हुई है। मतलब ये कि अगर कांग्रेस पार्टी के हाथ से ये संयोजक का पद अगर जाता है या फिर nitish kumar बन जाते हैं, तो nitish kumar की दावेदारी प्राइम मिनिस्टर के चे-, के पोस्ट के लिए वो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, जो लालू यादव नहीं चाहते, कांग्रेस पार्टी भी नहीं चाहती, बहुत सारे लोग नहीं चाहते। तो ये हुआ। लेकिन सबसे बड़ा बवाल जो और बेइज्जती वो केजरीवाल की हुई। केजरीवाल ने तो कहा था कि सबसे पहले ये डिस्कशन होना चाहिए, नहीं तो हम नहीं जाएंगे। वहां किसी ने डिस्कशन ही नहीं किया, वहां सब लोग अपनी अपनी बात करने लग गए। जब केजरीवाल का बोलने का वक्त आया तो केजरीवाल ने बस अध्यादेश शुरू कर दिया, उसको दर दुनिया से कोई लेना देना नहीं है। तो जब उसने अध्यादेश का मसला उठाया और वहां पे गहमा गहमी शुरू हो गई, क्योंकि ये तो चीखने चिल्लाने लगा कि कांग्रेस पार्टी जो है वो धोखा कर रही है, ये कर रही है, वो कर रही है। और कांग्रेस पार्टी पुरानी घाघ पार्टी है, वो दोनों आदमी सुनते रहे कि बोलते जाओ क्या बोलना है, तुम्हारे <laughs> बोलने से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो अब्दुल्ला ने, उमर अब्दुल्ला जो बैठे हुए थे, उन्होंने बीच में टोक दिया। उन्होंने ये कहा कि भाई आप तो अध्यादेश के ऊपर सवाल कर रहे हो, 370 के ऊपर बताओ कि भाई तुमने क्या मदद की।
आप ये चाहते हो कि आपके साथ, आपके मुद्दे पे सब लोग साथ आ जाएं, लेकिन जब हमारा मुद्दा आएगा तब आप तो उसके साथ खड़े नहीं होते। बाकी विपक्षी पार्टियां ये 370 का राज्यसभा में विरोध की थी, आप BJP के साथ चले गए थे, तो वहां पे ये बवाल मचा। लेकिन केजरीवाल को शांत कराने के चक्कर में उद्धव ठाकरे और शरद पवार बीच में आते हैं, वो कांग्रेस पार्टी से रिक्वेस्ट करते हैं कि भाई आप इसके बारे में जो है कुछ फैसला लीजिए। तो खड़गे साहब ने मीटिंग में कह दिया, rahul Gandhi ने कह दिया कि भाई ये मुद्दा अभी इसका नहीं है कि भाई राज्यसभा में कांग्रेस पार्टी क्या करेगी, ये जब मानसून सेशन आएगा तब हम देखेंगे, तब हम फैसला करेंगे।
मतलब लटक गए केजरीवाल,
हाँ, केजरीवाल मैं तो कहा कि बेइज्जती हो गई, ना फैसला हुआ ना डिस्कशन हुआ, यही अपनी डफली राग अपना राग बताते रह गए। उद्धव ठाकरे ने नई बात कही। उद्धव ठाकरे ने कहा कि देखिए इस बार मोदी को हटाना बहुत जरूरी है, अगर मोदी इस बार नहीं हटे तो फिर मोदी कभी नहीं हटेंगे, BJP को फिर कभी हराया नहीं जा पाएगा, तो ये हमारे पास आखिरी मौका है। भाई पिछली बार तो चुनाव तो मोदी के साथ साथ पीछे पीछे पकड़ के अपने सारे उम्मीदवारों के कंस्टिट्यूएंसी में अपना फोटो कम और प्रधानमंत्री का चेहरा बड़ा बड़ा बना करके तुम चुनाव लड़ रहे थे, और आज जो है पलटी मार के आप यहाँ मोदी को ही हटाने की बात कर रहे हो। तो ये जो मुझे लग रहा है कि आज की जो मीटिंग हुई है वहां कोई फैसला नहीं हुआ। जिस तरीके से वो आपस में लड़ रहे थे, सब आपस में ही जो है अपने अपने इंटरेस्ट को साधेंगे। कहने के लिए एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाने की बात हो रही है। अब अगली मीटिंग कहाँ होगी, बताया यह जा रहा है कि वो शिमला में तय किया गया है। कांग्रेस पार्टी इस पूरा चीज़ को अपने हाथ में लेना चाहती है, तो जैसे ही कांग्रेस पार्टी लीड रोल में आएगी बहुत सारे लोग छट जाएंगे। ऑलरेडी इसमें बहुत सारी ऐसी पार्टियां हैं जो कांग्रेस पार्टी के साथ ऑलरेडी गठबंधन में हैं, जैसे महाराष्ट्र के अंदर शरद पवार, बिहार में आरजेडी, nitish kumar, वहाँ गठबंधन की सरकार चल रही है। आपका डीएमके तमिलनाडु में वो वहाँ पे गठबंधन में चल रही है। फिर झारखंड में शिबू सोरेन के बेटे हेमंत सोरेन चीफ मिनिस्टर, वहाँ कांग्रेस पार्टी की मिलीजुली सरकार चल रही है। तो ज़्यादातर जगहों पे, और रही बात बाकी कम्युनिस्ट पार्टीज की, आम आदमी पार्टी की, ये तो अलग डफली अपना राग, कोई ऐसे कोई आ, बड़ी पार्टी है नहीं। आम आदमी पार्टी को लेकर के पंजाब और आ, दिल्ली को लेकर के वहाँ कांग्रेस पार्टी की तरफ से कुछ नहीं कहा गया। बस इतना जरूर हुआ है कि लोग आए, photo session हो गया, कोई बड़ा फैसला, कोई बड़ी चीज वहां से निकल के नहीं आ रही है।
photo session हो गया।
अभी कुछ देर बाद अभी ये लोग डिस्कशन कर रहे हैं कि मीडिया से जाकर के क्या बात करनी है, और कुछ देर के बाद ये मुस्कुराते हुए आएंगे, सब तय हो जाएगा, सब अच्छा हुआ, अच्छे माहौल में हम लोग मिले, अच्छी अच्छी बातें हुई, कोई डिफरेंस नहीं है, जो बातें हैं वो सब हम लोग मिलकर सॉर्ट आउट कर लेंगे, हम कॉमन मिनिमम प्रोग्राम और बाकी चीज़ें वो तय कर लेंगे, सब तय हो गया है, मन मिल गया है, बस स्ट्रेटजी बनाना बाकी है। ये कह के आज का ये जो प्रोग्राम है आज शाम में ये खत्म हो जाएगा।
धन्यवाद अपडेट के लिए। तो देखना होगा कि बैठक के बाद क्या कुछ मीडिया को ये जानकारी दी जाती है कि बैठक में किस बात पे सहमति बनी है। अभी फिलहाल ये बैठक चल रही है, कुछ ही देर के बाद बैठक खत्म होगा, उसके बाद एक ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस की तैयारी है जिसमें ये मैसेज देने की कोशिश की जाएगी कि 2024 का चुनाव में विपक्षी दलों का एजेंडा क्या कुछ है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।